तो immunity सबसे पहले क्या होती है? immunity का सिंपल सा जो मतलब है वो ये है कि बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म, बॉडी पैथोजन से जो फाइट करती है या हमें डिजीज के प्रति रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है, ये immunity कहलाता है। तो डिफेंस मैकेनिज्म होता है immunity का सिंपल सा इंग्लिश में अर्थ। कुछ टर्म्स आपको immunity के बारे में पहले पता होनी चाहिए। सबसे पहले एंटीजन क्या चीज होती है? तो एंटीजन जो है वो सब्सटेंस होता है एक, जो कि क्या बना सकता है, विच स्टिमुलेट्स एंटीबॉडीज, जो कि क्या बना सकता है, एंटीबॉडीज बना सकता है, एक ऐसा सब्सटेंस। दूसरा एंटीबॉडी। एंटीबॉडी क्या चीज होती है? एंटीबॉडी होती है ग्लाइकोप्रोटीन, इंपॉर्टेंट, ये ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं जो कि कौन सिक्रीट करता है, बी लिम्फोसाइट सिक्रीट करती है, या फिर ऐसे बोल सकते हो कि बी लिम्फोसाइट इसे बनाने में हेल्प करती है। Antiserum, what is antiserum? Antiserum basically एक सीरम होता है जो कि हमें एनिमल से मिलता है, serum of any animal. Notes आप साथ के साथ बना सकते हैं। विच कंटेन्स, एक ऐसा सीरम जो कि हमें मिला है एनिमल से और उसके अंदर क्या है, एंटीबॉडीज हैं, तो वो क्या कहलाता है, एंटी सीरम कहलाता है। फोर्थ है एग्लूटिनेशन। क्या मतलब है एग्लूटिनेशन का? एंटीजन क्या एंटीबॉडी के साथ में रिएक्ट करना, रिएक्शन कहलाता है एग्लूटिनोजन। और इसकी जो स्टडी है, यानी अगर मैं एग्लूटिनेशन पढ़ता हूं कि एंटीजन और एंटीबॉडी किस तरीके से आपस में रिएक्ट करते हैं, ये जो स्टडी है ये कहलाती है सीरोलॉजी। तो इन टर्म्स के बाद में types of immunity देखते हैं। तो टाइप ऑफ immunity हमारे पास जो है वो दो टाइप की आती हैं। एक टाइप ऑफ immunity है बच्चे जो कि हमारे पास में बचपन से होती है, मतलब पैदा होते टाइम से ही है, तो इनेट बोलते हैं उसे। दूसरी वो होती है जो हमने एक्वायर की है अपनी लाइफ के टाइम पे, तो ये एक्वायर्ड होती है दूसरी वाली। तो innate immunity और acquired immunity को हमने, इसके भी फर्दर टाइप्स होते हैं, ये पढ़ने होते हैं। तो innate immunity से शुरुआत करते हैं। इसके अंदर हमें चार लेवल देखने को मिलते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि चार सब टाइप्स हैं innate immunity के। पहला है फिजिकल बैरियर, इन सभी को हम देखेंगे डिटेल में। दूसरा है फिजियोलॉजिकल बैरियर, तीसरा है सेलुलर बैरियर, और लास्ट है इसके अंदर जो हमें पढ़ना होता है वो है साइटोकाइन बैरियर। वहीं अगर हम बात करें acquired immunity की, तो acquired immunity में फर्दर दो टाइप आते हैं। एक टाइप है active acquired immunity, acquired immunity, और दूसरी टाइप है बच्चे passive acquired immunity. Active acquired immunity भी फर्दर दो टाइप की होती है, नेचुरल एक्टिव acquired immunity और artificial acquired immunity, acquired active acquired immunity. Passive की बात करें तो ये भी दो टाइप में डिवाइडेड है, सेम नेचुरल और आर्टिफिशियल। तो नेचुरल पैसिव acquired immunity और आर्टिफिशियल पैसिव acquired immunity, दोनों के एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार, एक्टिव और पैसिव के। तो नेचुरल जब कोई इन्फेक्शन होता है तो बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज बनती हैं, बॉडी ने खुद ने एंटीबॉडी बनाई तो active acquired immunity. Natural infection हुआ तो natural active acquired immunity. Artificial, हम एंटीजन डालते हैं बॉडी में, जैसे vaccination करें, हम वैक्सीन शॉट लगाया अभी हमने और उसकी वजह से बॉडी में एंटीजन गया, आर्टिफिशियली हमने इंट्रोड्यूस किया है और बदले में एंटीबॉडीज जो है वो बॉडी बनाएगी, तो artificial active acquired immunity. Passive acquired immunity की बात करें तो पैसिव में नेचुरल, तो नेचुरल है, पैसिव होता क्या पहले तो पैसिव होता है भाई एंटीबॉडीज जब हमें बाहर से मिले, मतलब बॉडी खुद नहीं बना रही, बाहर से कहीं से मिल रही हैं। तो नेचुरल में भाई आईजी जी जो है वो प्लेसेंटा को क्रॉस कर कर मदर से जाती है फीटस के अंदर, और दूसरी है आईजी ए जो कि कोलेस्ट्रॉम में होती है, मतलब जो पहला मिल्क बेबी पीता है अपनी मदर का उसमें होती है। तो ये दोनों की दोनों एंटीबॉडीज बाहर से मिल रही है लेकिन नेचुरल मेथड के थ्रू मिल रही है, मतलब कोई सभी के साथ ऐसा होता है, मदर में से ये दोनों एंटीबॉडीज एज ए गिफ्ट हम बोलते हैं कि चाइल्ड में ट्रांसफर हुई है। आर्टिफिशियल, जैसे अभी हमने पढ़ा एंटीसीरम, भाई ऐसा सीरम जिसके अंदर एंटीबॉडीज हैं वो हम क्या कर दें, एडमिनिस्टर कर दें पेशेंट के अंदर। तो ये हैं types of immunity. हमें सबसे पहले पढ़नी है innate immunity, और सिर्फ इस लेक्चर में innate immunity ही कंप्लीट हो पाएगी। नेक्स्ट लेक्चर जो हम करेंगे उसमें पढ़ेंगे acquired immunity. तो innate immunity, तो ये जो innate immunity है ये नॉन स्पेसिफिक टाइप होती है। मतलब क्या है नॉन स्पेसिफिक का? भाई मैं एग्जांपल से समझाता हूँ। innate immunity में स्किन आती है, तो स्किन कभी ऐसा थोड़ी करती है कि भाई वायरस को तो मैं रोक दूंगी लेकिन बैक्टीरिया को नहीं रोकूंगी, या मैं फंगस की ग्रोथ तो नहीं होने दूंगी, मतलब फंगस को बॉडी में एंटर नहीं करने दूंगी, बल्कि साइनोबैक्टीरिया को करने करने दूंगी। तो ऐसा नहीं होता ना, मतलब सभी के साथ समान तरीके का बिहेवियर नॉन स्पेसिफिक कहलाता है, कोई किसी टाइप का डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। तो non specific type of defence ये होता है, और प्रेजेंट at the time of birth, यानी बच्चा जब पैदा हुआ तब से लेकर आज तक उसके अंदर ये सारी की सारी इम्यूनिटीज जो इनेट में हम पढ़ेंगे ये मौजूद रहती हैं। इसके अंदर सबसे पहले हमें पढ़ना है फिजिकल। तो फिजिकल का जैसा नाम है वैसा ही उसका काम है। फिजिकल में एग्जाम्पल है स्किन। स्किन जो होती है वो होती है स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम। अब मैं इन सारे शब्दों को समझाऊंगा क्योंकि मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि आपको ये नहीं आता। देखो, स्क्वैमस एपिथेलियम, एपिथेलियम होती है कवरिंग करती है, वो कैविटी की कवरिंग करती है, मतलब बॉडी की सरफेस बनाती है बेसिकली। स्क्वैमस शब्द ये बताता है कि यहाँ पे जो सेल हैं वो फ्लैट सेल्स हैं, और स्ट्रेटिफाइड ये बताता है कि ये एक लेयर नहीं है बल्कि इसके ऊपर इस तरीके से बहुत सारी लेयर्स हैं। तो स्किन जो होती है उसमें कई सारी लेयर्स होती हैं स्क्वैमस एपिथेलियम की सेल्स की, इस वजह से हमने नाम इसका रखा है स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम। सिंपल है। स्किन एक्चुअली प्रोटेक्ट कैसे करती है? पहली बात तो इसने बैरियर बना दिया, बॉडी से डायरेक्ट टिश्यू जो है वो कवर्ड होता है स्किन से, और स्किन जो है आउटर एनवायरनमेंट के साथ में क्या होती है, इंटरेक्ट करती है। तो मैकेनिज्म अगर मैं बोलूं कि भाई कैसे स्किन करती है, तो पहली चीज कि लेयर्स होती हैं बहुत सारी, तो लेयर्स ऑफ डेड स्किन, भाई डेड स्किन के ऊपर कोई अगर पैथोजन आता है तो वो लेयर उतरती रहती है और पैथोजन जो वहां पे जमा हुआ और हो सकता है कि वहां पे कोई ग्रोथ वगैरह हो तो वो साथ में निकलता रहता है। दूसरा जो है रीजन वो ये है कि जो पीएच होती है स्किन की वो थ्री टू फाइव होती है, जो कि थोड़ी सी एसिडिक में आती है, और इसकी वजह से, इस पीएच की वजह से बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करना आसान होता है हमारी बॉडी के लिए। तो ये बैक्टीरिया को क्या कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है। ये सारी प्रॉपर्टीज किसकी हैं, स्किन की। नेक्स्ट फिजिकल का जो एग्जांपल है वो है म्यूकस। म्यूकस नहीं, म्यूकोसा, ये भी लेयर होती है। देखो ऐसे बॉडी में पार्ट होते हैं जहां पे स्किन नहीं होती और वो पार्ट भी कॉन्टेक्ट में आ जाते हैं, ठीक है। तो म्यूकस की कोटिंग हो रखी होती है एपिथेलियम पे। व्हाट इज म्यूकोसा? बेसिकली एक ऐसी एपिथेलियल, ऐसी एपिथेलियम जिसके ऊपर किसकी कोटिंग हो रखी है, म्यूकस की कोटिंग हो रखी है। तो म्यूकस कोटेड एपिथेलियम, ये म्यूकोसा होती है। ये जो म्यूकस है ये क्या हेल्प करता है, ये पैथोजन को ट्रैप कर लेता है और किल कर देता है। अच्छा, म्यूकोसा आपको मिलेगी कहां पे, एग्जांपल्स देखते हैं एक बार। तो जो लाइनिंग होती है, किसकी लाइनिंग, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की, और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम में भी म्यूकोसा होती है। अगर आपने डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में थोड़ा याद है तो आपको लेयर्स मिलती हैं जिनमें म्यूकोसा इनर मोस्ट लेयर होती है। इसके अलावा बच्चे यूरो जेनिटल ट्रैक्ट जो होता है हमारा, यानी एक्सक्रीशन में जो काम में आ रहा है, यूरोजेनिटल मतलब जो यूरेथ्रा वगैरह होती है, तो उसमें भी किसकी कोटिंग होती है, म्यूकस की कोटिंग होती है। और ये जो सेल्स हैं म्यूकस वगैरह सिक्रीट करती हैं और म्यूकस में माइक्रो ऑर्गेनिज्म ट्रैप हो जाता है और ट्रैप करके किल करने का काम यहाँ पे होता है। तो फिजिकल के ये दो एग्जाम्पल आपको ध्यान रखने हैं। इसके बाद में आता है फिजियोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल भाई फिजियोलॉजिकल जो है, फिजियोलॉजिकल मतलब बेसिकली बॉडी की फंक्शनिंग में कोई डिफरेंस आ जाना, उस हिसाब से, यानी बॉडी की फंक्शनिंग से अगर हमें immunity मिले तो वो फिजियोलॉजिकल में आती है। मैं एग्जांपल से बताता हूँ। फीवर जो है वो एक फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है। फीवर में होता क्या है कि हाई टेम्परेचर हो जाता है और हाई टेम्परेचर उस पैथोजन के लिए मतलब रेप्लिकेट करने में क्या करता है, उसे प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो फीवर जो होती है वो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है। पीएच ऑफ बॉडी, बॉडी में पीएच जो है वो कई जगह एल्कलाइन होती है, कई जगह एसिडिक होती है। जैसे अगर मैं एसिडिक की बात करूं तो भाई ऑरल कैविटी में एसिडिक पीएच होती है, ओरल कैविटी में एसिडिक पीएच, स्टमक के अंदर एसिडिक पीएच और वेजाइना के अंदर एसिडिक पीएच होती है। सिंपल सी बात है, एसिडिक पीएच यहाँ पे मिलती है। एसिडिक पीएच होने की वजह से होता क्या है कि पैथोजन अगर वहां पे एंटर करा है तो वो किल हो जाएगा, सुटेबल अमाउंट में उसमें पीएच जो है उसको किल करने के लिए सफिशिएंट है। अगर मैं बोलूं कि एल्कलाइन पीएच कहाँ होती है तो एल्कलाइन पीएच का एक एग्जांपल याद कर सकते हो आप स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो इंटेस्टाइन में एल्कलाइन पीएच होती है जो कि ग्रोथ को रिटार्ड करने में हेल्प करती है किसी पैथोजन की। फिजियोलॉजिकल के अंदर पीएच के बाद में जो एग्जाम्पल बनता है, जैसे एग्जाम्पल नंबर वन ये है, एग्जाम्पल नंबर टू ये है और एग्जाम्पल नंबर थ्री वो है सिक्रीशंस। बॉडी सिक्रीशंस भी करती है बहुत सारे, जैसे कि स्टमक के अंदर एसिड का होना, एसिड इन स्टमक। और आप स्टमक के बारे में जब पढ़ते हो तो वहां पे एसिड का फंक्शन भी आता है कि भाई ये पैथोजन को क्या कर लेता है, किल कर देता है। स्लाइवा, स्लाइवा के अंदर भी लाइसोजाइम्स वगैरह होते हैं जो कि क्या करते हैं, पैथोजन को किल करते हैं। इसके अलावा आंसू, टीयर्स और सीबम, ये भी किसके एग्जाम्पल हैं, सारे सिक्रीशंस के हैं। ये सारे सिक्रीशंस बॉडी एक तरीके से डिफेंस मैकेनिज्म के तौर पे करती है। ओके, फिजियोलॉजिकल के बाद में पढ़ते हैं, यहाँ पे फिजियोलॉजिकल खत्म होता है। अब हमें पढ़ना है सेलुलर बैरियर, और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि यहाँ पे हमें फैगोसाइटोसिस वगैरह समझनी होती है। तो देखो सेलुलर बैरियर में दो तरीके की सेल होती हैं। देखो सेलुलर नाम मतलब सेल वहां पे होंगे, दो तरीके की सेल होती हैं। एक तो फैगोसाइटोटिक सेल होती है, फैगोसाइटिक सेल, साइटोटिक या साइटिक दोनों बातें सेम है, साइटिक सेल, या फिर non phagocytic cell, non phagocytic cell. ये दो तरीके की सेल वहां पे मौजूद हो सकती हैं। मैं पहले बात करूंगा फैगोसाइटिक सेल की। तो फैगोसाइटिक सेल जो है उनका एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है भाई। सबसे फेमस एग्जाम्पल है मैक्रोफेज का। बच्चे बच्चे को पता होता है कि ये जो सेल है वो क्या करती है, फैगोसाइटोसिस करती है। मैक्रोफेज को ही बच्चे मोनोसाइट भी बोलते हैं, बस वो ब्लड में होती है तो मोनोसाइट कहलाती है, बॉडी के किसी और मतलब ब्लड को छोड़कर अगर किसी और फ्लूइड में है तो मैक्रोफेज कहलाती है। इसके अलावा पी एम एन एल, क्या full form? Polymorpho nuclear leukocytes. मैं लिख देता हूं यहां पे पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स। बेसिकली ये बताना चाहता है न्यूट्रोफिल्स को। सर ये अजीब सा नाम क्यों? देखो न्यूट्रोफिल जो है वो एक ग्रेनुलोसाइट डब्ल्यूबीसी है, ठीक है। और पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर का मतलब बेसिकली ये है, देखो ल्यूकोसाइट बताता है इस नाम में कि भाई ये डब्ल्यूबीसी है। पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर का मतलब है कि जो इनका न्यूक्लियस होता है ना वो स्ट्रक्चर में बाकी से डिफरेंट होता है। जैसे आपको पता होगा कि इसेनोफिल, बेसोफिल, इनके न्यूट्रोफिल, इनके जो न्यूक्लियस होते हैं वो लोब्स में होते हैं, तो वो बताना चाहता है ये न्यूट्रोफिल, इसका एग्जाम्पल है। तो इस तरीके से फैगोसाइटोटिक सेल के एग्जाम्पल हमारे सिलेबस में है। अब फैगोसाइटोसिस होता क्या है भाई? फैगोसाइटोसिस को मैं सिंपल टर्म में बताऊं तो इनगल्फिंग ऑफ पैथोजन है भाई, इंगल्फिंग ऑफ पैथोजन, ठीक है। स्टेप्स होते हैं फैगोसाइटोसिस के, मैं सिंपल बताता हूं स्टेप्स कैसे हैं। भाई मान लो कि ये ब्लड वेसल है, यहां पे कोई हमारा पैथोजन है, तो ये भाई हमारा पैथोजन है, ठीक है। ये ब्लड वेसल सबसे पहले ये वैसोडाइलेशन शो करेगी, ठीक है। वैसोडाइलेशन मतलब यहां पे बहुत सारा ब्लड आ जाए, अमाउंट में ज्यादा आ जाए, इस वजह से इसका डायमीटर बढ़ जाता है, इसे वैसोडाइलेशन बोलते हैं। इसमें ये मोनोसाइट वगैरह प्रेजेंट होंगे, ठीक है। ये मोनोसाइट यहां से बाहर आएगी, तो ये बाहर आएगी तो ये डायपेडेसिस बोला जाता है। पहले क्या हुआ, वैसोडाइलेशन, ये पहले इस सरफेस पे चिपकेगी, इसे बोलते हैं एडेशन। क्या ये याद करना है? नहीं, समझने के लिए समझ सकते हो। फिर ये बाहर निकलती है, डायापेडेसिस बोलते हैं, ठीक है सर। इसके बाद में ये बैक्टीरिया की तरफ जाती है, मान लो ये पैथोजन जो है वो हमारा बैक्टीरिया है, तो ये मूवमेंट करती है पैथोजन की तरफ, इसे बोलते हैं कीमोटैक्सिक मूवमेंट, कीमोटैक्सिक मूवमेंट, ठीक है। अब ये जाकर क्या कर देगी, इसको इनगल्फ कर लेगी। तो बेसिकली इनगल्फ करती कैसे, तो ध्यान से देखो भाई, ये थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं, ऑफ कोर्स पैथोजन से तो बड़ी होगी हमारी मैक्रोफेज, हमारी मोनोसाइट। तो यहाँ पे पहले ये इसके साथ में अटैचमेंट शो करेगी, तो ये अटैच हो जाते हैं। उसके बाद में ये इनगल्फ कर लेती है इसे, तो इसके अंदर ऐसे वैक्यूल जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है। तो ये हमारा पैथोजन और ये वैक्यूल जैसा स्ट्रक्चर बन गया, इसको बोला जाता है फैगोसोम, ठीक है। इसने क्या किया यहाँ पे, इनगल्फिंग की। अब इसके पास में लाइसोसोम्स होते हैं, जिनके अंदर क्या होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, जो कि ये इस पे फेंक के मारती है, मतलब बेसिकली ये दोनों आते हैं और ये फ्यूज हो जाते हैं। तो ये जो एंजाइम्स हैं और ये जो बेचारा पैथोजन है जो मरने वाला है, इनका मिलन हो जाता है। इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को बोलते हैं फैगोलाइसोसोम, फैगोलाइसोसोम। नाउ इसके बाद में ये एंजाइम इस बैक्टीरिया का क्या कर देते हैं, डिस्ट्रक्शन कर देते हैं, और जो भी इनका वेस्ट है, मतलब पैथोजन का जो भी वेस्ट होता है वो एक तरीके से बाहर छोड़ दिया जाता है, इसे बोलते हैं एक्सोसाइटोसिस। तो इस तरीके से जो है वो फैगोसाइटोसिस की प्रोसेस होती है। थोड़ा समझने के लिए कि एग्जैक्टली प्रोसेस में चल क्या रहा है आप समझ सकते हैं। तो फैगोसाइटोसिस यहाँ पे खत्म होती है। अब बात करते हैं नॉन फैगोसाइटोटिक सेल की। तो नॉन फैगोसाइटिक सेल्स, ये है नेचुरल किलर, इनका एग्जाम्पल है natural killer cell. तो natural killer cell phagocytosis नहीं करती, मतलब इनगल्फिंग नहीं करती अपने जो पैथोजन है। तो ये क्या करती है, ये हमारी natural killer cell, मैं एन के शॉर्ट फॉर्म में से बुलाऊंगा, ये हमारा फिर से पैथोजन, ठीक है।
और ये इस पे परफोरिन डालती है। What is perforin? Perforin एक ऐसा केमिकल होता है जो कि पोर क्रिएट कर देता है इस पैथोजन के बॉडी के अंदर। तो ये क्या कर देगा, क्रिएट्स पोर्स, पोर ये जो है क्रिएट कर देगा और ये मर जाएगा थोड़े समय बाद। लास्ट में पढ़ते हैं हम साइटोकाइन बैरियर। तो डी हमें पढ़ना है साइटोकाइन बैरियर। सबसे पहले तो साइटोकाइन होते क्या हैं, आपको ये समझना जरूरी होता है। तो ये एक तरीके से प्रोटीन होते हैं और साइटोकाइन का सबसे इंटरेस्टिंग एग्जांपल जो है वो इंटरफेरॉन होता है। ठीक है, तो ये प्रोटीन कौन बनाता है भाई? एक सेल है हमारी बॉडी की जो कि अफेक्टेड हो चुकी है वायरस से। तो भाई ये वायरस है, इसका डीएनए इसके अंदर चला गया, तो viral infected, virus infected cell. इस वायरस इन्फेक्टेड सेल ने प्रोटीन रिलीज किया एक खास तरीके का, ये इंटरफेरॉन है। ये इंटरफेरॉन जो बाकी अनअफेक्टेड टिश्यूज हैं उनको जाकर क्या रिकमेंड करेगा कि ये, ये जो टिश्यू है, ये जो सेल है, ये क्या प्रोड्यूस करे, प्रोड्यूस TIP। TIP क्या होता है? टिप ट्रांसलेशन इनहिबिटिंग प्रोटीन। तो ये क्या करे भाई, एक ऐसा प्रोटीन बनाए जो कि ट्रांसलेशन को रोकता है, मतलब वायरस के प्रोटीन नहीं बनने देना चाहता ये। ठीक है, वायरस जो इसकी बॉडी में जाकर अपना प्रोटीन कोट बनाना चाहेगा वो नहीं बनेगा अगर ये प्रोटीन वहां पे होगा। तो इसे बनवाने के लिए सिग्नल कौन लेके आया? इंटरफेरॉन। तो एक तरीके से मैसेंजर का काम कर रहा है, जैसे हार्मोन काम करता है ना मैसेंजर का, वैसे ही ये एग्जैक्टली काम करता है। तो इंटरफेरॉन जो होता है बेटा वो स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, ये इंपॉर्टेंट है। Interferon are species specific. Species specific होता है, दैट मीन्स ये है कि इंटरफेरॉन जो प्रोड्यूस कर रही है एक स्पीसीज, वो सिर्फ और सिर्फ उसी स्पीसीज की सेल को प्रोटेक्ट करेगा। मतलब मान लो ह्यूमन की सेल ने एक इंटरफेरॉन रिलीज किया, तो ये जो इंटरफेरॉन है ये सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन की सेल को ही क्या करेगा, बचाएगा। लेकिन अगर आप देखो कि हार्मोन्स जो होते हैं वो स्पीसीज स्पेसिफिक नहीं होते। हार्मोन अगर मान लो इंसुलिन जो बन रहा है कुत्ते के अंदर बन रहा हो चाहे आपके अंदर बन रहा हो, वो सेम तरीके से मैसेज पहुंचाने का काम करता है। ठीक है, इसी वजह से, अ, डायबिटीज की थेरेपी में पहले सुअर से और या फिर इन मतलब कटे हुए जानवरों से, स्लॉटर हाउस में जो जानवर कटने आते हैं उनके पैनक्रियाज से इंसुलिन लिया जाता था, ठीक है। तो इसी वजह से इंटरफेरॉन जो है वो हार्मोन की श्रेणी में नहीं रखा गया, एक मैसेंजर होते हुए भी। ये इसके ऊपर AIIMS में एक बार क्वेश्चन आ गया था। तो यहाँ पे खत्म होती हैं innate immunity, और innate immunity जो है वो इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी ने काफी, अ, थोड़े से, अ, स्पेस में दे रखा है इसे, लेकिन उससे थोड़ा ज्यादा जानना जरूरी है क्वेश्चंस करने के लिए। नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो इसका सेकंड पार्ट होगी, उसमें हम acquired immunity पे फोकस करेंगे। Thank you so much.